Hi students, good evening. आज हम लोग जो है टॉपिक पढ़ने वाले हैं Letter Matrix. अल्फ़ाबेटिकल सेक्शन में काफ़ी दिनों से करा रहा हूँ आपको PET exam के अकॉर्डिंग एंड UPSI के अकॉर्डिंग। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Letter Matrix. ये भी आपके UPSI के लिए यूज़फुल हो सकता है। तो pairs of letter and Letter Matrix का टॉपिक आज मैं कराने वाला हूँ। अब इसके बाद मैं मेन टॉपिक पे चलूँगा। अल्फ़ाबेटिकल सेक्शन से रिलेटेड मैं काफ़ी आपको टॉपिक्स करा चुका हूँ। अब इसके बाद मैं ब्लड रिलेशन और सिलॉक्स, कॉज एंड इफेक्ट, जो PET exam अभी सबसे लेटेस्ट में PET exam होने वाला, तो PET exam के अकॉर्डिंग मैं आपको जल्दी से चैप्टर करा करके आपको जो है आ, कुछ पीडीएफ पीडीएफ आपको दे, दे देते हैं। इसके बाद फिर मैं रिवाइज करूंगा UPSI के अकॉर्डिंग जो है फिर से मैं रिवाइज करूंगा। थोड़ा सा उसमें क्वेश्चन हाई लेवल के आएंगे तो उनके क्वेश्चन की लेवल ऑफ डिफिकल्टीज भी मैं बढ़ा दूंगा। अभी मैं PET exam को केयर करते हुए जो है आपको पढ़ा रहा हूँ। तो आज का टॉपिक है हमारा Letter Matrix. ओके, आज का टॉपिक रहेगा Letter Matrix. Letter Matrix में क्या करना है, देखो Letter Matrix में कभी भी क्या होगा कि आपके सामने दो मैट्रिक्स दिए जाएंगे। इस प्रकार से दो मैट्रिक्स आपको दिया रहेगा। तो ये मैट्रिक्स आपके सामने बने हुए हैं, हमें लगता है कि आपको दिखाई दे रहा होगा, विजिबल होगा। तो देखिए letter matrix first and second, इसी मैट्रिक्स पर आधारित करके वो आपसे सवाल पूछता है। ठीक है, तो इसी मैट्रिक्स पे आधारित करके वो आपसे सवाल पूछेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जीरो से लेकर फोर डिजिट है और यहाँ जीरो से लेकर फोर डिजिट है हॉरिजॉन्टल। यहाँ पर फाइव से नाइन वर्टिकल, फाइव से नाइन हॉरिजॉन्टल है और समथिंग इसमें कुछ लेटर कैपिटल लेटर में लिखे हुए हैं। आपको पूछा है कि एन बराबर ट्वेंटी थ्री तो गेट बराबर क्या। याद रखो कि यहाँ पर किसी लेटर की वैल्यू जैसे मान लो दे दिया एन बराबर ट्वेंटी थ्री, ठीक, तो यानी यहाँ पर एक एग्जाम्पल दे रखा है, दोबारा आपसे वो सवाल पूछा हुआ है। अगर एन का मान ट्वेंटी थ्री है तो गेट का मान हम लोगों से पूछा हुआ है। ठीक है, तो देखो सबसे पहले इस तरह के प्रश्न में हमें सबसे पहले क्या देखना है, हमें ये देखना है कि गिवन एग्जाम्पल किस आधार पे है, रो से कॉलम या कॉलम से रो। तो दोस्तों जो वर्टिकल है ये कॉलम कहलाता है, जो हॉरिजॉन्टल है ये रो कहलाता है। ठीक है, तो हमें ये देखना है किसी भी लेटर की वैल्यू याद रखो कि बहुत सारे वैल्यूज हो सकते हैं। जैसे एन का मान अगर आप देखते हैं तो देखिए एन के लिए जीरो में रो है, कॉलम में रो जीरो है, तो इसको कह सकते हो row to column zero zero. और एन के और भी मान हो सकते हैं। एन का देखो रो में क्या है वन है, कॉलम में क्या फोर है, तो वन फोर रो टू कॉलम। अगर आप किसी को पहले रो में देखकर अगर बाद में कॉलम में देखते हो तो इसको कहा जाता है रो टू कॉलम।
अगर आप पहले कॉलम में देखते हो बाद में रो में देखते हो, अगर आप पहले कॉलम में देखते हो बाद में रो में देखते हो तो इसको कहा जाता है कॉलम टू रो। ये डेटा देखने का तरीका है, ठीक है। या तो रो से कॉलम होगा या तो कॉलम से रो होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले ये देखना है कि गिवन एग्जाम्पल किस आधार पे है, रो से कॉलम है कि कॉलम से रो है, ठीक उसी आधार पे हमें अपना ऑप्शन चेक करना है। ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं किए जाते, ऐसे क्वेश्चन हमेशा ऑप्शन से ही सॉल्व किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यन का मान अगर रो टू कॉलम अगर आप देखेंगे तो बहुत तरीके से देख सकते हैं। यन का मान देखो रो में टू है, कॉलम में थ्री है, तो ट्वेंटी थ्री बोलेंगे रो टू कॉलम, और कॉलम टू रो बोलना होगा तो थर्टी टू बोलेंगे। यन का मान यहाँ देखो रो में थ्री है, कॉलम में वन है, तो रो टू कॉलम थर्टी वन बोलेंगे। अगर कॉलम टू रो बोलना होगा तो वन थ्री यानी थर्टीन बोलेंगे। यन का मान देखो यहाँ पे रो में फोर है, कॉलम में टू है, तो रो टू कॉलम बोलेंगे तो फोर टू टू बोलेंगे, और कॉलम टू रो बोलेंगे तो ट्वेंटी फोर बोलेंगे। यानी एक ही लेटर के बहुत सारे मान हो सकते हैं, रो से कॉलम के आधार पे और कॉलम से रो के आधार पे, ठीक है। तो रो से कॉलम और कॉलम से रो दोनों तरफ से आप देख सकते हैं। तो आइए सबसे पहले ये देखते हैं कि हमारा जो एग्जाम्पल दिया हुआ है वो किस आधार पर है। रो से कॉलम दे रखा है कि कॉलम से रो दे रखा है, ठीक है। रो से कॉलम है कि कॉलम से रो है, उसी आधार पे हम लोग अपना आंसर करेंगे। तो पहला डिजिट क्या है टू, और दूसरा डिजिट क्या है थ्री। रो से कॉलम के आधार पे वरीयता दिया जाता है। पहले हम आपको तीन चार पॉइंट बताते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये है, देखिए सबसे पहला काम आप ये करोगे कि दी, अगर एग्जाम्पल दिया है तो बहुत अच्छी बात है। सबसे पहले आप ये देखोगे कि दिया गया एग्जाम्पल किस आधार पर है, रो से कॉलम कि कॉलम से रो, रो से कॉलम कि कॉलम से रो, ठीक उसी आधार पे हम अपना आंसर करेंगे। अगर मान लो कि रो से कॉलम नहीं है, ठीक है, अगर मान लो एग्जाम्पल नहीं दिया है, डायरेक्ट अगर ये यन का मान ना देके गेट का मान पूछ लिया होता, अगर ऐसा सवाल दे देता है, डायरेक्ट आपको दे देता है, हाँ, तो ऐसे सिचुएशंस में आपको क्या करना है कि अगर आपको ऐसा दे देता है कि एग्जाम्पल ना दिया गया हो, तो आप क्या करेंगे कि रो से कॉलम को वरीयता देंगे। हमेशा रो से कॉलम को वरीयता देंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल रो से कॉलम चेक करेंगे, अगर रो से कॉलम सेटिस्फाई नहीं करेगा तब हम कॉलम से रो चेक करेंगे, ठीक है। और तीसरा पॉइंट ये है कि मान लो कि विकल्प हम चेक करते हैं और सारे विकल्प गलत पाए जाते हैं, ठीक है, तो जिसके सबसे अंत में गलती आती है फिर वही हमारा आंसर होता है, ठीक। तो ये आपको पॉइंट्स याद रखना है।
क्या पहला पॉइंट कि इस प्रकार के प्रश्न सीधे ऑप्शन से सॉल्व किए जाते हैं। दूसरा पॉइंट कि दिए गए एग्जाम्पल को देखना है कि किस आधार पर है, रो से कॉलम या कॉलम से रो, ठीक उसी आधार पे हमें अपना आंसर करना है। तीसरा पॉइंट कि आ, तीसरा पॉइंट क्या होगा? तीसरा पॉइंट यह होगा कि अगर एग्जाम्पल नहीं दिया गया है तो रो से कॉलम को वरीयता देना है। रो से कॉलम पहले चेक करेंगे, अगर रो से कॉलम नहीं मिलता है इसके बाद फिर हम कॉलम से रो चेक करेंगे। ठीक है, अगर मान लो सारे एग्जाम्पल्स गलत हैं तो जिसके सबसे अंत में गलती आएगा फिर वही हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो ये हमने कुछ पॉइंट्स बताया। तो यहाँ पर अब आपके सामने क्वेश्चन को मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ। हमारे सामने दो मैट्रिक्स ऐसे दे रखा है और एन का मान दिया है 23, गेट का मान आपसे पूछा है। तो सबसे पहले ये देखोगे कि दिया गया एग्जाम्पल किस आधार पर है, रो से कॉलम या कॉलम से रो। तो रो में क्या है, टू देखना है, कॉलम में क्या देखना, थ्री, और किसके लिए देखना, एन के लिए देखना है। तो एन के लिए रो में क्या देखना है, टू देखना है। यहाँ देखो एन के लिए रो में टू है, कॉलम में क्या थ्री है, यानी जो ट्वेंटी थ्री एन का मान लिखा है वो रो से कॉलम के आधार पे है। तो रो से कॉलम के आधार पे हमें अपने विकल्प को चेक कर देना है और जो विकल्प हमारे वैल्यू को सेटिस्फाई कर देगा वही हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो एन का मान यहाँ पर 23 जो दिया है रो से कॉलम है, तो गेट के लिए चेक करना है। सबसे पहले जी का मान चेक करोगे, फिर ए का मान चेक करोगे, फिर टी का, फिर ई का। तो जी के लिए पहला विकल्प चेक करते हैं 78। तो देखते हैं क्या 78 रो से कॉलम है क्या जी के लिए। रो में 7 चाहिए, कॉलम में 8 चाहिए, यानी कि सही है। अब इसके बाद देखते हैं 56 किसके लिए, ए के लिए। रो में 5 चाहिए और कॉलम में हमें 6 चाहिए, ये भी बात सही है, रो से कॉलम सही है। अब इसके बाद 30 देखना है रो से कॉलम किसके लिए, टी के लिए। तो 30 रो में 3 चाहिए, कॉलम में 0 चाहिए, ये भी बात सही है। अब देखना ई के लिए 20 रो से कॉलम, तो ई के लिए देखना है। तो यहाँ पर देखिए रो में 2 है, कॉलम में 1 है, यानी ई का मान यहाँ पर गलत हो गया। इसका मतलब है कि ये आंसर हमारा सही नहीं है। ठीक है, अब हम लोग दूसरा विकल्प को चेक करते हैं। 87, 87 किसके लिए, जी के लिए। 8 रो में चाहिए और 7 चाहिए, सही है। 75 किसके लिए, ए के लिए। रो में 7 चाहिए, यहाँ पर 5 चाहिए, ये भी बात सही है। 22 किसके लिए चाहिए, टी के लिए चाहिए, तो 22 भी रो से कॉलम मेरा सही है। अब ई का मान 34 देखना है, रो में 3 कॉलम में 4, तो किसके लिए, ई के लिए। रो में 3 चाहिए था, कॉलम में 4 चाहिए था, यानी ये भी वैल्यू सेटिस्फाई हो गई, यानी वैल्यू सारी वैल्यू सेटिस्फाई हो गई, यानी आंसर हमारा इसमें क्या बनेगा, बी बनेगा। तो हमने आंसर दे दिया बी, हमारा ऑप्शन सही है। ठीक है, तो दोस्तों बहुत ईजी होता है, मगर ऐसा सवाल आपके UPSI और पीईटी के एग्जाम में दे सकता है। अगर ऐसा, ये भी आ, आप कह सकते हैं कि ये कोडिंग डिकोडिंग का एक पार्ट होता है।
और आपके पीईटी में कोडिंग डिकोडिंग का सिलेबस दे रखा है और ये कोडिंग डिकोडिंग का ही एक पार्ट होता है, तो इस तरह का भी क्वेश्चन डेफिनेटली पूछ सकता है। अब इसके बाद हम देख सकते हैं दूसरा सवाल इसी पर आधारित है कि नेम का मान पूछा हुआ है। तो चलो सबसे पहले अब यहाँ पर कोई एग्जाम्पल नहीं दिया है, ऊपर वाले क्वेश्चन में एन बराबर ट्वेंटी थ्री लिखा हुआ था, अगर एग्जाम्पल देता है तो मेरा काम और आसान कर देता है। तो यहाँ पर तो एग्जाम्पल दिया बट इस क्वेश्चन में एग्जाम्पल नहीं है। यहाँ पे डायरेक्ट आपसे पूछ लिया कि नेम बराबर क्या होगा, तो एन का मान 41 चेक करते हैं, रो से कॉलम है क्या, 41 किसके लिए, एन के लिए, तो 41 नहीं है भैया, ये गलत है, यानी कि रो से कॉलम हमारा पहला ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन देखते हैं 31 रो से कॉलम है क्या एन के लिए, 31 है भाई, सही है। अब इसके बाद 76 देखते हैं ए के लिए है क्या, 76 ए के लिए है क्या, नहीं, रो से कॉलम के आधार पे हमारा दूसरा ऑप्शन भी गलत हो गया। अब तीसरा देखते हैं 43 एन के लिए है क्या, 43 यानी ये गलत हो गया, तीसरा ऑप्शन भी गलत हो गया। 42 देखते हैं क्या, 42 एन के लिए है क्या, यस है, रो से कॉलम है। 87 रो से कॉलम देखते हैं ए के लिए है क्या, 87 ए के लिए चाहिए था जो कि गलत हो गया। यानी चारों विकल्प हमने रो से कॉलम को वरीयता दिया और चेक कर दिया तो चारों विकल्प हमारा जो है रो से कॉलम के आधार पे गलत पाया गया। अब हम लोग क्या करेंगे, कॉलम से रो चेक करेंगे। तो कॉलम से रो सबसे पहले एन की वैल्यू चेक करेंगे, 41 है क्या, 41 एन के लिए चेक करना है 41 कॉलम से रो के आधार पर। कॉलम से रो मतलब ऐसे पहले कॉलम में देख के बाद में रो में देखोगे तो कॉलम टू रो कहलाएगा। तो 41 जो है सही हो गया। अब ए का मान चेक करते हैं कि 65 कॉलम से रो है क्या, ए के लिए 65 आप देख सकते हैं कॉलम से रो है, यानी ये भी सही है। 40 देखते हैं यम के लिए कॉलम से रो है क्या, यम के लिए 40 भी कॉलम से रो है। अब 43 देखते हैं ई के लिए कॉलम से रो है क्या, ई के लिए 43 कॉलम से रो है क्या, ये भी है, यानी ये भी सही है। यानी दोस्तों मेरा पहला ऑप्शन ही सही हो गया, कॉलम से रो के आधार पर सही हो गया। तो जब भी आपके सामने ऐसा सवाल आएगा तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको याद रखना एग्जाम्पल सबसे पहले आपको सीधे ऑप्शन से सॉल्व करना है। दूसरी बात की एग्जाम्पल अगर दे रखा है तो चेक करो कि रो से कॉलम है कि कॉलम से रो है, ठीक उसी आधार पे अपना आंसर कर दो। अगर मान लो एग्जाम्पल नहीं दिया है तो रो से कॉलम को वरीयता दी जाएगी और रो से कॉलम अगर आपका क्वेश्चन सेटिस्फाई नहीं होता है तो डेफिनेटली वो कॉलम से रो मिलेगा। फिर कॉलम से रो, जैसा कि इस क्वेश्चन में कॉलम से रो के आधार पे हमारा पहला विकल्प सही हुआ है। ठीक है, आइए अब आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं।
अब आपके सामने एक दूसरा सवाल उपस्थित है। इस सवाल को करने आपको तो वैसे ही करेंगे जैसे अभी हम लोग कर रहे थे। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है भाई कि इसमें तो हमें एग्जाम्पल नहीं दिया है, इसमें डायरेक्ट मोस्ट का मान पूछा है और यहाँ पर रोड का मान पूछा है, एग्जाम्पल हमें नहीं दिया है। तो हम पहले रो से कॉलम को वरीयता देंगे। तो रो से कॉलम को वरीयता दीजिए। तो सबसे पहले आप क्या करिए कि यम का मान 40 रो से कॉलम के आधार पर चेक कीजिए। यम का मान 40 रो से कॉलम सही है। फिर इसके बाद अब 44 ओ के लिए चेक कीजिए, 44 ओ के लिए चेक कीजिए, रो से कॉलम ये भी सही है। अब 22 चेक कीजिए, किसके लिए चेक करेंगे, एस के लिए चेक करेंगे, 22 रो से कॉलम ये भी सही है। अब 89 टी के लिए चेक कीजिए, 89 टी के लिए गलत हो गया, इसका मतलब कि मेरा पहला गलत हो गया। अब हम दूसरा विकल्प 30 चेक करेंगे, एम के लिए 30 चेक करेंगे, एम के लिए 30 गलत हो गया, यानी 21 चेक करेंगे, एम के लिए 21 भाई बिल्कुल सही है। अब इसके बाद जो है <clears throat> जीरो जीरो ओ के लिए चेक करेंगे, जीरो जीरो ओ के लिए चेक करेंगे, जो कि ये है नहीं, ये गलत हो गया। यानी कि अब हम क्या करेंगे, जीरो टू चेक करेंगे, किसके लिए, एम के लिए जीरो टू चेक करेंगे, एम के लिए रो से कॉलम सही है। अब इसके बाद जो है वन थ्री चेक करेंगे, किसके लिए, ओ के लिए, वन थ्री रो से कॉलम के आधार पर ये भी सही है। थर्टी फोर चेक करेंगे, किसके लिए, एस के लिए, थर्टी फोर यस का मान सही है। अब फिफ्टी सिक्स चेक करेंगे, किसके लिए, टी के लिए, फिफ्टी सिक्स चाहिए टी के लिए, भी सही है। यानी कि रो से कॉलम के आधार पे सभी वैल्यू सेटिस्फाई कर दिया, यानी इस क्वेश्चन में मेरा जो आंसर सही होगा वो क्या सही होगा दोस्तों, डी सही होगा, आंसर will be D. आइए अब रोड का मान चेक करते हैं। इसी क्वेश्चन में हम लोग रोड का मान चेक कर लेते हैं। तो चलिए रोड का मान बताइए क्या होगा, है ना, रोड का मान क्या होगा। सबसे पहले रो से कॉलम को वरीयता दिया जाएगा, पहले रो में फिर कॉलम में चेक करेंगे। अगर चारों ऑप्शन चेक करने के बाद रो से कॉलम नहीं मिलता है तो डेफिनेटली कॉलम से रो होगा। लेकिन याद रखना तुम्हारे एग्जाम में मोस्टली जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो रो से कॉलम के आधार पर ही होते हैं। कभी कभार ऐसा होता है कि कॉलम से रो क्वेश्चन पूछ लेगा, नहीं तो मोस्टली चांस यही है कि रो से कॉलम ही होगा। तो आर का मान 42, रो से कॉलम चेक करो 42, तो रो से कॉलम 42 सही है। अब 32 ओ के लिए चेक करो, 32 ये भी सही है, रो से कॉलम है ना, ये भी सही हो गया। अब ए का मान चेक करो 79, रो से कॉलम, ए का मान 79 सही है, ये भी सही हो गया। डी का मान 58 चेक करो, 58 चेक करो रो से कॉलम, यहाँ पर देखो वैल्यू गलत हो गई डी का मान, इसका मतलब ये ऑप्शन गलत है। दूसरा ऑप्शन चेक करते हैं, 23 रो से कॉलम, आर के लिए ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री सही है रो से कॉलम, ये सही हो गया। थर्टी टू चेक करो ओ के लिए, थर्टी टू ओ के लिए ए भी सही है रो से कॉलम। नाइन्टी एट चेक करोगे किसके लिए, ए के लिए, नाइन्टी एट ए के लिए चेक करोगे ए भी सही है रो से कॉलम। नाइन्टी नाइन किसके लिए करोगे, डी के लिए, तो डी के लिए नाइन्टी नाइन आपको चेक करना है जो कि नहीं है रो से कॉलम, गलत हो गया। अब इसके बाद तीसरा विकल्प है वन वन आर के लिए रो से कॉलम, ये तो सही है रो से कॉलम। फिर इसके बाद वन थ्री चेक करना है ओ के लिए रो से कॉलम, वन थ्री ए भी रो से कॉलम सही है। फिर इसके बाद सिक्सटी सेवन चेक करना है एक ए के लिए, सिक्सटी सेवन ए के लिए भी सही है, यानी ये तीनों वैल्यू तो सही निकल गया। अब सिक्सटी नाइन हमें डी के लिए चेक करना है, सिक्सटी नाइन डी के लिए चेक करना है और रो से कॉलम आप देख सकते हो सिक्सटी नाइन मिल रहा है, यानी ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी। तो दोस्तों कभी भी आपको Letter Matrix से अगर रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने आता है, इस प्रकार से मैट्रिक्स बना रहेगा, तो मैंने आपको बता दिया कि ऐसे प्रॉब्लम को कैसे आप जल्दी से सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो ये आज का टॉपिक हमारा Letter Matrix था जो कि हमने आपको बता दिया। ठीक, जैसे अब आपके सामने और भी सवाल है, एक और आ गया है, है ना। इस क्वेश्चन को आप चेक करें जल्दी से। जैसे आपके सामने दो मैट्रिक्स दे रखा है और स्टाफ का मान बताना है, तो सबसे पहले एस का मान चेक करोगे डायरेक्ट ऑप्शन से, वन जीरो रो से कॉलम, रो से कॉलम, ठीक, रो से कॉलम चेक करेंगे तो रो से कॉलम यस का मान देखो, यस का मान देखो, रो से कॉलम वन जीरो है क्या, यस का मान वन जीरो रो से कॉलम है। फिर देखो फाइव सिक्स टी के लिए है क्या, फाइव सिक्स ये भी सही है। अब फोर्टी फोर देखो है क्या, किसके लिए, ओ के लिए, फोर्टी फोर चाहिए भैया, ओ के लिए ये भी सही है। अब नाइन्टी सेवन पी के लिए है क्या, नाइन्टी सेवन पी के लिए ये भी सही है, यानी पहला ऑप्शन ही सही हो गया रो से कॉलम स्टॉप के मान में। फोम का मान चेक करना है, ट्वेंटी फोर एफ के लिए देखो रो से कॉलम है क्या, ट्वेंटी फोर एफ का मान सही है। जीरो वन टी के लिए देखो है क्या, जीरो वन टी के लिए गलत है, यानी ये ऑप्शन नहीं है। दूसरा जीरो जीरो किसके लिए, एफ के लिए, जीरो जीरो एफ के लिए रो से कॉलम सही है। फिर इसके बाद जीरो वन ओ के लिए देखो है क्या, ये भी सही है रो से कॉलम। अब ये देखो सिक्स सेवन ए के लिए है क्या, सिक्स सेवन ये भी सही है रो से कॉलम। थ्री थ्री किसके लिए, एम के लिए, थ्री थ्री एम के लिए है क्या रो से कॉलम, ये भी सही है। दोस्तों सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट हो गया। तो इस तरह से कोई भी क्वेश्चन Letter Matrix का फटाफट हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। अब इसके बाद आते हैं, अब इसके बाद मैं लेता हूं एक ऐसे ही आपको पढ़ा देते हैं पे, पेयर्स ऑफ लेटर। देखिए letter series, letter matrix, pairs of letter. तो अब हम पेयर्स ऑफ लेटर्स पढ़ने वाले हैं, ठीक है, पेयर्स ऑफ लेटर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आइए अब आपको मैं पेयर्स ऑफ लेटर के बारे में बताता हूँ। बहुत ईजी है, मगर इससे भी क्वेश्चन एग्जाम में आया करते हैं, ठीक। पेयर्स ऑफ लेटर, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछता है। और इसमें क्या पूछेगा, पेयर्स ऑफ लेटर, है ना। तो इसमें जोड़े बनाने होते हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन मैं ले लेता हूं, जैसे कि एक क्वेश्चन मैं लिया paradise, paradise, okay. Language question का इस प्रकार से कुछ होगा। शब्द पैराडाइज में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में होते हैं। शब्द पैराडाइज में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में होते हैं, ठीक। तो पैराडाइज में मुझे चेक करना है। देखो तो सबसे पहले इसमें आपको दोनों तरफ से चेक करना पड़ता है, यूजुअल पोजीशन में भी और रिवर्स ऑर्डर में भी। तो और इसमें जहां पर जेड आ जाता है वहीं पर ये गिनने की प्रक्रिया स्टॉप कर देते हैं, फिर अगले लेटर से शुरू करते हैं, ठीक है। जैसे आप देखो पी क्यू आर एक पेयर बना दो, क्योंकि पी और आर के बीच में उतना ही अक्षर है जितना कि अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में होता है, ठीक। तो P Q R S T U V W नहीं बना, ए बी सी डी एक पेयर बन गया ए और डी का, इनके बीच में दो अक्षर है, अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में भी दो अक्षर होता है, ठीक है। A B C D E F G, फिर देखो R S T U V W नहीं बना, A B C D E, yes A B C D E, यानी इनके बीच में तीन अक्षर है, अंग्रेजी वर्णमाला में भी ए और ई के बीच में तीन अक्षर होता है, ठीक है। फिर देखो D E F G I J K S T नहीं बना, पीछे से भी चेक करेंगे, E F G H I J K L नहीं बना, S T U V W X Y नहीं बना, I J K L M N नहीं बना, D E F G H नहीं बना, ए बी सी डी नहीं बना, R S T A B नहीं बना। तो यानी कि इसमें आपको इस तरह से ऑप्शन दिया रहेगा, है ना, इसमें इस तरह से आपको ऑप्शन दिया रहेगा। तो बताओ आपसे पूछेगा, सवाल ये रहेगा कि शब्द पैराडाइज में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में होते हैं। तो पैराडाइज में ऐसे कितने पेयर्स ऑफ लेटर हैं, how many such a pair of letter in word paradise, each of which as many letter as in English alphabet. ऐसा वो सवाल बोलेगा, लैंग्वेज इस तरह से होगा। तो बताओ इसमें कितने जोड़े बने हैं, थ्री। तो आपका आंसर इसमें क्या बन जाएगा, सी। इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? सी, है ना। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और इसमें आप लोग बताओगे शब्द कैटास्ट्रॉफी में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में होते हैं, जितने की अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में होते हैं। तो इसमें पेयर बनाना है, फटाफट पेयर बना दो। देखो ऑप्शन दे दूं, चलो वन टू थ्री फोर, बताओ इसमें कितने पेयर हैं, ऑप्शन भी दे दिया। चलो बताओ इसमें कितने ऐसे जोड़े हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में होते हैं। तो चलो जोड़े बना के बताओ जल्दी से कितने हैं इसमें। देखो C D E F G H I J K L M नहीं बना, A B C D E F G H I J नहीं बना, T U V W X Y Z, देखो जेड यहाँ आया, अब जेड के बाद मैं नहीं गिनूंगा, यहाँ छोड़ दिया। फिर देखो एस टी बनाना है एक चीज, एक पेयर बन गया, S T U V W X Y, T U V W X Y, R S T U V O P बन गया, O P Q R P Q R H I. तो सीधे सीधे जब मैंने चेक किया तो मुझे दो पेयर मिला, दो पेयर मिला। अब हम लोग रिवर्स ऑर्डर में चेक करेंगे, E F G H I J K L M N O, ठीक, H I J K L M N O P Q नहीं बना, P Q R S, P Q R, P Q R एक पेयर बन गया, P Q R S T U V W X नहीं बना, O P Q R S T S, O P Q R S T, O और टी का बन गया, फिर R S T U V W X, T U V W X Y Z, ठीक है, S T U V W A B C D T U V A B नहीं बना। तो कितने पेयर बने दोस्तों इसमें? फोर बनेंगे। इसमें आंसर आपका क्या बनेगा? फोर बनेगा, राइट। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, आओ चलो इस क्वेश्चन को बताओ जल्दी से क्या होगा। एटमॉस्फेयर, शब्द एटमॉस्फेयर में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में होते हैं। शब्द एटमॉस्फेयर में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में होते हैं। चलो इसमें बताओ, है ना। देखो A B C D E F G H I J नहीं बना, फिर T U V W X Y Z, Z के बाद गिनना ही नहीं, छोड़ो। फिर इसके बाद एम एन ओ पी बनाना, बना दो, M N O P Q R S T O P Q R S T U S T U V W X है ना, P Q R S T H I J K E F G R S, पीछे चेक करो, E F G H banana, E F G H I J K L M N R S T U V W X Y Z E F G H I J K L H I J K L M N P Q R S T banana, yes S T U V W O P Q R M N O T U, है ना, नहीं बना। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसमें कितने पेयर बनेंगे। अगर आपके सामने इस तरह से ऑप्शन अगर दे रखा है तो कितने पेयर बनेंगे आपको बताना रहेगा। तो कितने पेयर बनेंगे अगर इस तरह से ऑप्शन दे रखा है तो जो आपने बनाया वही आप टिक करेंगे, यानी इसमें थ्री पेयर बनेंगे। तो इसमें एटमॉस्फेयर में कितने पेयर बनेंगे, थ्री पेयर बनेंगे, ठीक है, ओके। तो इसी तरह से कोई भी क्वेश्चन अगर पेयर ऑफ लेटर का आपसे पूछता है, उसमें ऐसे पेयर बनाने रहेंगे क्वेश्चन में तो आप कर लेंगे। तो मैंने pairs of letter, letter matrix का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर कर दिया है। क्लासिफिकेशन, ग्रुपिंग ऑफ अल्फ़ाबेट कल पढ़ा दिया था। लेटर सीरीज पर दो लेक्चर दिया है, दोनों अगर पढ़ लोगे तो कभी लेटर सीरीज में प्रॉब्लम नहीं आएगा। फिर आपको कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड क्वेश्चन मैंने करा दिया था पूरा। फिर इसके बाद जो है <clears throat> लेफ्ट राइट अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं और दाएं से रिलेटेड जितने भी तरह के प्रॉब्लम्स बन सकते हैं सारी चीज़ें मैंने करा रखा है। फिर इसके बाद अब हम आपको जो टॉपिक लेकर आएंगे, अब तो आ, आ, पेट और UPSI दोनों के लिए अभी इम्पोर्टेंट है। बाद में जब पेटे का पेट का एग्ज़ाम हो जाएगा तो फिर खाली हम UPSI को टारगेट करके थोड़ा सा लेवल ऑफ डिफिकल्टीज क्वेश्चन का और बढ़ा करके देंगे। और अभी जो है क्वेश्चन मैं बहुत ही नॉर्मल तरीके से दे रहा हूँ, बहुत नॉर्मल क्वेश्चन ले रहा हूँ, ताकि आपको जो अभी जो लेटेस्ट एग्ज़ाम हमारे सामने आने वाला है उसके लिए आ, फिर जैसे ही मैं पाँच छः चैप्टर आपको पढ़ा दूंगा, इसके बाद मैं पीडीएफ आपको दे दूंगा। अगर आप उतने रीजनिंग के प्रॉब्लम्स कर लेते हो, छः पीडीएफ आपको दे देंगे। छः पीडीएफ में अगर आप क्वेश्चन कर लेते हो तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। पीटी के में अच्छा स्कोर कर सकते हो और उसमें स्कोर करना बहुत मायने रखता है, क्योंकि जिस लेवल पे आप स्कोर करोगे, क्योंकि क्राइटेरिया जो एग्जामिनेशन की होगी कि इस पोस्ट पोस्ट वाइज होगी कि इस पोस्ट पर इतने परसेंटेज वाले, इस पोस्ट पे इतने परसेंटेज वाले, तो याद रखो कि पीईटी में सिर्फ क्वालिफाई करना बड़ी बात नहीं होगी, उसमें स्कोर करना बड़ी बात होगी, तभी आप एलिजिबल माने जाएंगे that post के लिए। ओके, तो अभी हम जो है पीटी का करा रहे हैं। इसके बाद जो है हम लोग अब अगला जो हमारा टॉपिक होगा आपके सामने मैं लेकर आने वाला हूँ, ब्लड रिलेशन लेकर आने वाला हूँ। और ब्लड रिलेशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स आप एक बार जब मेरा वीडियो पढ़ लेंगे, देख लेंगे, तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन फटाफट आप सॉल्व कर देंगे देखते देखते। ठीक है दोस्तों, तो अभी आज इतना ही। Okay, thank you.